Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और Vue JS 3 की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि एक Simple Form किस तरीके से बना सकते हैं। Simple Form का मतलब क्या है, यहाँ पे बस मैं दो तीन फील्ड ही लूंगा, ज़्यादा फील्ड्स में नहीं लूंगा। इसके बाद एक और वीडियो आएगी जिसके अंदर मैं सात आठ फील्ड लूंगा, इसी वाली वीडियो कंटिन्यू करूंगा। इसी वाली वीडियो के अंदर मैं सब कुछ आपको बताऊंगा, एक Simple Form, एडवांस फॉर्म वगैरह बहुत सारे फील्ड्स लेके। तो उसमें होगा वीडियो काफ़ी लेंथी चली जाएगी और आप भी शायद बोर हो जाओगे, इसलिए मैं इस वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड करूंगा। अच्छा, सबसे पहले इस वीडियो के पॉइंट्स देख लेते हैं। डिफाइन करें कुछ इनपुट फील्ड्स जैसे कि ईमेल, पासवर्ड एक्सेट्रा। उसके बाद उनके ऊपर टू वे बाइंडिंग लगाएंगे डिफाइन करके और उनको प्रिंट और सबमिट करवाने की कोशिश करेंगे। अभी के लिए मैं एपीआई में सबमिट नहीं करूंगा, एपीआई सबमिट के लिए वीडियोस आगे आएंगी जिसके अंदर पोस्ट एपीआई के साथ में मैं आपको बताऊंगा। बट अभी के लिए हम लोग कंसोल में एक प्रॉपर्टी के अंदर पूरे पूरे डाटा को गेट कर लेंगे, राइट। और Interview Question भी ऑब्वियसली इसके अंदर रहने वाले हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ मैं आप लोगों को। अगर आप लोग प्लान कर रहे हो डोमेन नेम या फिर होस्टिंग परचेज करने का, तो परचेज कर सकते हो डोमेन रेसर के साथ में। काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। प्लान्स इनके जस्ट फिफ्टी नाइन रुपीज़ से स्टार्ट हो जाते हैं। और देखो इनके पास काफ़ी सारी वेराइटीज़ हैं, यहाँ पे देख सकते हो शेयर्ड होस्टिंग है, रीसेलर होस्टिंग है, वीपीएस होस्टिंग है। जो आपको सूट करे आप वो होस्टिंग ले सकते हो। और इनका यहाँ पे एक फ्री वेबसाइट बिल्डर टूल होता है। देखो हर कोई डिजाइनर नहीं होता, हर कोई वेबसाइट इजीली नहीं बना सकता, तो ये वाला free website builder tool use कर लो। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप वाला सिस्टम है, यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करो और आपकी वेबसाइट इजीली रेडी हो जाएगी। सो अब आते हैं हमारी वीडियो के ऊपर वापस। यहाँ पे हमारा आउटपुट दिखेगा और यहाँ पे हम हमारी फॉर्म बनाते हैं एक होम डॉट व्यू के अंदर। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक लेबल डिफाइन करता हूँ, ठीक है। और लेबल के अंदर मैं सिंपली यहाँ पे, अच्छा इसको क्लोज भी करना होगा, राइट। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ ईमेल इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद में इसको मैं क्लोज करूंगा और यहाँ पे मैं एक इनपुट फील्ड ले लेता हूँ, इनपुट टाइप टेक्स्ट। और इसका आप चाहो तो नेम भी ले सकते हो, बट जरूरत नहीं पड़ेगी नेम की। प्लेस होल्डर ले लेते हैं, इसके अंदर हम लिख सकते हैं एंटर ईमेल इस तरीके से। और मैं इसको यहाँ पे बंद कर देता हूँ। इसके बाद मैं दो बी आर टैग लगा देता हूँ ताकि थोड़ा सा स्पेस हमारे पास मेंटेन रहे इस तरीके से, ठीक है। और उसके बाद में अच्छा अभी तक हमें हमारे आउटपुट भी चेक कर लेते हैं हमें क्या मिला है। अभी तक हमें मिल गया एरर, बिकॉज हम कोई ना कोई फील्ड इनपुट फील्ड होगी जो हम लोग बंद करना बेसिकली भूल गए होंगे। देखिए इसको आप लोग इस तरीके से बंद कर सकते हो, अगर दोनों एक जैसी हो जाएंगे। एक तो थोड़ा स्पेस भी दे देता हूँ। और अब हमारी एक फील्ड बन गई बन गई यहाँ पे ईमेल, ठीक है। सेम इसी जैसे एक और फील्ड बना लेते हैं हम, और उसका नाम मैं फील्ड का नाम रख सकता हूँ यहाँ पे पासवर्ड।
इस तरीके से। और यहाँ पे लिख सकते हैं हम एंटर पासवर्ड, और जो टाइप होगा इसका, अदरवाइज हमें टाइप दिखेगा, यहाँ पे पासवर्ड कर देंगे तो हमें डॉट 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 दिखेंगे, ठीक है, ये भी हो गया। उसके बाद एक बटन भी चाहिए हमें, तो अब एक बटन ले लेता हूँ मैं, जो इसका टाइप होगा ना वो हमें बेसिकली सबमिट रखने की जरूरत है नहीं, बट यहाँ पे टाइप भी डिफाइन करेंगे इसका, यहाँ पे टाइप डिफाइन करूंगा और टाइप रहेगा इसका बटन। सबमिट लगाने की जरूरत नहीं है बिकॉज हम लोग जो डाटा कलेक्ट करेंगे ना वो फॉर्म के हिसाब से करेंगे ही नहीं, ठीक है। सो, अब देखते हैं हमारे पास क्या बन गया यहाँ पे। अच्छा, एक बटन के ऊपर मैंने कुछ लिखा नहीं है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं लेट से लॉगिन और समथिंग, ठीक है। अब हमारे पास एक बटन आ गया है और दो इनपुट फील्ड आ गए हैं, ठीक ठाक दिख रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ और, हमने ये सब कुछ बना लिया, क्या हमें यहाँ पे ऊपर फॉर्म बनाने की जरूरत है? वैसे जरूरत नहीं है, बट चाहो तो यहाँ पे एक फॉर्म टैग ले सकते हो, ठीक है। बिकॉज जो जब भी हम लोग रिएक्ट, व्यू या फिर एंगुलर जैसे फ्रेमवर्क्स यूज करते हैं तो इनके अंदर हमें फॉर्म की जरूरत नहीं होती, डायरेक्टली हम लोग इनपुट फील्ड से ही डाटा लेते हैं, राइट। अदरवाइज हमारा पेज रिलोड होता है। सो यहाँ पे लिखते हैं फॉर्म, इस तरीके से इसको क्लोज कर दिया और इसके अंदर हमारी सारी सारी चीज़ें हम ले लेते हैं, इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। अच्छा, अब ये हमने यहाँ पे ले लिया। अब इन सारी की सारी फील्ड को ना हमें बाइंड करना पड़ेगा मॉडल के साथ में। तो मैं अब एक डाटा प्रॉपर्टी डिफाइन करूंगा और इसके अंदर सबसे पहले मैं रिटर्न करूंगा, बिकॉज हम लोग रिटर्न स्टेटमेंट करते हैं। यहाँ पे हम लोग लेंगे प्रॉपर्टी फॉर्म करके, फॉर्म ले लो या फिर डाटा ले लो, डाटा कलेक्टर ले लो, लॉगिन ले लो, जो भी आपको ठीक लगे वो ले लो। और इसके अंदर आप लोग कुछ फील्ड्स डिफाइन कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ ईमेल, बाय डिफॉल्ट ईमेल है ब्लैंक, और सेम इसी तरीके से एक हमारी ईमेल प्रॉपर्टी होगी, एक रहेगा हमारा पासवर्ड, और पासवर्ड भी क्या रहेगा इनिशियली ब्लैंक, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे वी मॉडल, और वी मॉडल के अंदर हम लोग क्या करेंगे, फॉर्म डॉट ईमेल, ठीक है। और सेम हम लोग वी मॉडल यहाँ पे भी डिफाइन करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पे फॉर्म डॉट पासवर्ड, ठीक है, सब सेट हो गया। अब हम क्या करेंगे, चेक करते हैं कोई अब तक कोई एरर तो नहीं है। मैं यहाँ पे कुछ एंटर करता हूँ, A B C at the rate test dot com, password में वन टू थ्री, सब कुछ परफेक्ट चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बटन पे क्लिक करता हूँ, ये भी ठीक है, अब तक कोई एक्शन नहीं है बिकॉज हमने कुछ एक्शन डिफाइन नहीं करा है। अब यहाँ पे एक फंक्शन कॉल करूंगा, बट फंक्शन मुझे डिफाइन भी तो करना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ मेथड्स प्रॉपर्टी के अंदर, मेथड्स, और यहाँ पे डिफाइन करता हूँ लॉगिन, और लॉगिन में मैं क्या करूँगा, बेसिकली ये डाटा होगा ना, इसको मैं कंसोल करूँगा, कंसोल डॉट वॉर्न, और यहाँ पे लिखूंगा लॉगिन डेटा कोमा, और यहाँ पे लिखूंगा मैं फॉर्म, यानी कि हमारा जो पूरा ये वाली प्रॉपर्टी है ना, ये फॉर्म दिखेगी, बट ऐसे एक्सेस नहीं होती, इसको लगाना पड़ेगा this dot form. All right, सब ग्रेट है। अब हमें इसको, इस फंक्शन को कॉल भी करना पड़ेगा। अब वो कैसे करेंगे, वी ऑन क्लिक, उसके ऊपर हमारे फंक्शन का नाम विच इज लॉगिन, ठीक है। अब वापस से आते हैं, अच्छा, और इसको एक बार के लिए रिफ्रेश कर लेता हूँ मैं, और मैं इसमें ईमेल एंटर करता हूँ A B C at the rate test dot com, password लिखता हूँ A B C at the rate one two three, log in करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे लॉगिन करूँगा देख सकते हो सारा का सारा जो डाटा हमें मिल गया है। इसके अंदर और भी फील्ड्स होती तो उनका डाटा भी हमें यहाँ पे मिल जाता। सेम इसी तरीके से हमें करना है। अगर आपको ना समझ में आया तो एक वी मॉडल के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, वो देख लेना, बट वैसे बहुत ही सिंपल है। देखो हम क्या करते हैं, वी मॉडल के साथ जो भी फील्ड डिफाइन कर देते हैं ना तो टू वे बाइंडिंग बन जाती है। जो भी इस फील्ड में डाटा लगा, लगाएंगे हम, वो इसके वी मॉडल के अंदर जो हमने प्रॉपर्टी डिफाइन करी ना उसके अंदर लग जाएगा। तो इसका डाटा किस में चला गया, ईमेल के अंदर, और इसका डाटा कहाँ चला गया, पासवर्ड के अंदर, बस। और जब हमने प्रिंट करा दोनों प्रिंट हो गई। अगर अब चाहो तो इसको यहाँ पे प्रिंट भी करवा सकते हो आप, मैं आपको करके, करवा के दिखाता हूँ। अब एक पी टैग लेता हूँ मैं, और यहाँ पे सिंपली डबल करली ब्रेसेस के अंदर लेके मैं फॉर्म प्रिंट करवाता हूँ। और अब हमें देखते हैं क्या मिलता है यहाँ पे। देखो अभी के लिए मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, कोई डाटा नहीं है मेरे पास। यहाँ पे मैंने करा Anil at the rate test dot com, तो इसके अंदर डाटा आ गया। अब मैं यहाँ पे करता हूँ A B C at the rate one two three, कुछ भी मैंने डाला तो यहाँ पे हमें मिल गया। लॉगिन करते हैं तो सारा का सारा डाटा हमें एक साथ भी मिल जाएगा। सो इस तरीके से आप लोग अपनी प्रॉपर्टी के अंदर फॉर्म से डाटा को गेट कर सकते हो। कुछ कंफ्यूजन है तो मेरे से पूछ लेना, एक और वीडियो बनाऊंगा उसके अंदर मैं क्या करूंगा, सेलेक्ट बॉक्स हो गया, चेक बॉक्सेस हो गए और रेडियो बटन हो गए, इनकी मैं और इनपुट फील्ड्स बनाऊंगा और उनकी वैल्यू भी गेट करके आपको दिखाऊंगा, राइट। और उसके बाद हम लोग फॉर्म वैलिडेशन वगैरह कैसे कर सकते हैं आपको वो ही बताऊंगा। कुछ कंफ्यूजन है तो ऑब्वियसली मेरे से पूछो। Thanks for watching this video, bye bye, take care.